प्रदेश भाजपा ने पूर्व मुख्यमंत्री manishsisodia को supremecourt से जमानत मिलने पर aamaadmiparty के नेताओं की बयानबाजी और जश्न मनाने पर निशाना साधा। भाजपा नेताओं का कहना है कि आरोप मुक्त नहीं हुए हैं, वो अभी भी sharabghotala में आरोपी हैं और उन पर मुकदमा चलेगा। उनको तकनीकी कारणों से जमानत मिली है। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं the Nagari news. प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष virendrasachdeva बोले कि aamaadmiparty नेता सिसोदिया को जमानत देने की supremecourt के फैसले को न्याय की जीत बता रहे हैं, जबकि बीते सप्ताह उन्होंने एम सी डी में मनोनीत पार्षदों के संबंध में supremecourt के आए निर्णय को लोकतंत्र की हत्या करार दिया था। उन्होंने सिसोदिया को मिली जमानत को aamaadmiparty नेताओं की ओर से सत्य की जीत बताने पर भी निशाना साधा। उन्होंने सवाल किया कि क्या दस लाख के मुचालकों, पासपोर्ट जब्त, हफ्ते में दो बार थाने में हाजिरी और चौबीस घंटे लोकेशन ऑन रखने की शर्त पर मिली जमानत सत्य की जीत है। दूसरी ओर विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष vijendragupta ने सिसोदिया को कोई मुगालता नहीं पालने का कहा। दरअसल supremecourt ने सिसोदिया को केवल इसी आधार पर जमानत दी है कि उन्हें जेल में रहते हुए सोलह सत्रह महीने हो गए और ट्रायल में भी देरी हो रही थी। उन्होंने कहा कि वो इस तरह का प्रचार कर रहे हैं जैसे सिसोदिया को कोर्ट ने दोषमुक्त कर दिया हो, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। दक्षिण दिल्ली से भाजपा सांसद रामवीर सिंह बिधूड़ी ने कहा कि aamaadmiparty के नेता ऐसी नौटंकी कर रहे हैं जैसे सिसोदिया बरी हो गए हों। aamaadmiparty नेता manishsisodia पर निशाना साधते हुए भाजपा सांसद bansuriswaraj बोली कि दिल्ली के पूर्व शिक्षा मंत्री गलत हैं जिन्होंने बच्चों को पाठशाला से मधुशाला में धकेल दिया। भाजपा सांसद बोली कि सिसोदिया को मुकदमे में देरी के लिए जमानत दी गई और वो अभी भी आरोपी हैं। उन्होंने कहा कि इस साल ही उनकी जमानत याचिका सात बार खारिज हो चुकी है। आज उनके वकील ने गुणदोष के आधार पर बहस नहीं की, उनकी दलीलें देरी पर आधारित थी। manishsisodia सत्रह अठारह महीने से जेल में रहे और इस आधार पर मुकदमे में देरी के कारण उन्होंने जमानत दी गई है। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari news. शुक्रिया।